अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएँगे झींगा मसाला। झींगे मसाले के लिए लेंगे ये पाँच मीडियम साइज़ की प्याज है, इसको कट कर लेंगे। तीन टमाटर लेंगे, कड़ी पत्ता लेंगे, लहसुन को हम थोड़ा सा ऐसा बट कोई भी चीज़ से दबा के कुछ लेंगे। और ये तीन बड़ी मिर्ची है, आप अपने मिर्ची टेस्ट के हिसाब से लें। ये आधा किलो झींगा है, ये दो चम्मच मच्छी का ये मसाला है, ये लेंगे। नमक स्वाद अनुसार, हल्दी और धनिया के पत्ते एक मुट्ठी। अभी हम एक पैन गरम करेंगे, उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। उसके बाद तेल लाल होने के बाद ये प्याज डाल देंगे और साथ में उसी में ही कड़ी पत्ता, लहसुन और मिर्ची साथ में ही डाल दें। उसके बाद हम लोग इसको अच्छे से पका लेंगे और इसको लाल नहीं करना है, इसको सिर्फ प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाना चाहिए, उतना ही भुनना है। और ये नमक डालेंगे, नमक से प्याज जल्दी गलेगी। उसको अच्छे से मिक्स कर दे। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो please like, share and subscribe ज़रूर करना। देखिए इसका ढक्कन लगा के इसको स्लो पे रख दें। प्याज हमारी हो गई है, अब इसमें हम लोग टमाटर डालेंगे। टमाटर डाल के भी उसको भी थोड़ा अच्छे से भून लेंगे। और इसको भी कुछ एक मिनट तक के थोड़ा पकने देंगे। देखिए टमाटर भी अच्छे से उसमें पिघल गया है। अभी झींगा भी उसमें डाल के उसी में पकाएंगे। पहले प्याज और टमाटर में उसको अच्छे से पका लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर दें। ये हमारा आधा हो चुका है झींगा पक के। अब ये पाउडर मसाले डालेंगे और इसमें पानी नहीं डालेंगे भुनने के टाइम, क्योंकि झींगे का पानी निकलेगा तो उसी में हम लोग इसको भून लेंगे।
और अच्छे से भून के इसको भी थोड़ा पकने के लिए रखेंगे। और इसको अच्छे से बीच बीच में चलाते रहें। ये देखिए, ये हमारा मसाला और झींगा दोनों भी पक गया है। इसका पानी ऐसे ही थोड़ा सा इसमें ग्रेवी टाइप रहने देंगे और धनिया पत्ते डालेंगे। धनिया पत्ते डाल के अच्छे से उसको मिक्स कर दें। हमारा झींगा मसाला बनके तैयार है। अभी हम इसके प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए, कितना अच्छा लग रहा है हमारा झींगा। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।